तो दोस्तों तैयार हो जाइए, Kalki 2898 AD की रिलीज डेट रिवील हो चुकी है। हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी हाँ, Kalki 2898 AD पहले हो रही थी नाइन्थ मई को रिलीज, लेकिन अब इसकी डेट को आगे बढ़ा दिया गया है और अब ये रिलीज हो रही है 27 जून 2024। ये देखिए पोस्टर, ये जो पोस्टर मेकर्स की तरफ से आया है, इसमें आप देख सकते हैं Dipika Padukon वॉरियर के अंदाज में नजर आ रही हैं, Prabhas बीच में खड़े हैं और दूसरी तरफ अश्वत्थामा यानी कि Amitabh bacchan. ये जो तिकड़ी है, ऐसा लग रहा है इस पोस्टर को देखकर जैसे दुनिया को बचाने के लिए निकली हुई है। और नीचे अगर आप जमीन में देखें तो कुछ डेड बॉडीज भी आपको इसमें नजर आएंगी। तो इस पोस्टर से भी कई अंदाजे लगा रहे हैं फैंस। तो डेट आपने नोट कर ली, 27 जून, ठीक दो महीने पहले मेकर्स इस पोस्टर को लेकर आए हैं। लेकिन इससे पहले अश्वत्थामा एक छोटा सा टीजर लेकर आते हैं जिसमें वो इशारा करते हैं कि कुछ बड़ा अनाउंसमेंट होने जा रहा है। यानी कि इस पोस्टर से पहले एक छोटा सा टीजर आता है Amitabh bacchan यानी कि अश्वत्थामा का किरदार जो निभा रहे हैं Kalki 2898 AD में, उनका देखिए।
सुनो, अब मेरा समय आ गया है, मेरे अंतिम युद्ध का समय आ गया है।
तो देखा आपने, कुछ बड़ा आ रहा है और इस टीजर के बाद मेकर्स इस पोस्टर को रिलीज कर देते हैं जिसमें फिल्म की रिलीज डेट का ऐलान कर दिया जाता है। तो Kalki 2898 AD, Prabhas, Dipika Padukone, Amitabh Bachchan, Kamal Haasan, दिशा पाटनी, बड़े बड़े कलाकार और Nag ASHWIN इसको डायरेक्ट कर रहे हैं। इस फिल्म से बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं, छोटे छोटे टीजर्स आ रहे हैं, फैंस का एक्साइटमेंट बढ़ता जा रहा है और मेकर्स इस पर पैसा पानी की तरह बहा रहे हैं। 600 करोड़ का बजट, सबसे महंगी फिल्म है ये। और अब तक अगर देखा जाए कोई भी फिल्म जो अभी तक आई है बहुत ज़्यादा कमाल नहीं कर पाई। बड़े मियाँ छोटे मियाँ, मैदान, ये सब फिल्में क्रू ने अच्छा किया लेकिन बाकी फिल्में बहुत ज़्यादा नहीं कर पाई। फाइटर की अगर हम बात कर लें ऋतिक रोशन की, तो वो भी एवरेज रही, उसे हम सुपर डुपर हिट नहीं कह सकते। तो अभी तक एक तरीके से बॉलीवुड में सूखा चल रहा है, बॉक्स ऑफिस पर किसी भी फिल्म ने कमाल नहीं दिखाया है। तो क्या ये समझा जाए Kalki 2898 AD वो फिल्म होगी जो बॉलीवुड के सूखे को खत्म कर देगी और बॉक्स ऑफिस पर धमाल करेगी? उम्मीदें बहुत ज्यादा हैं। उम्मीदें इसलिए क्योंकि टेक्नोलॉजी का अच्छा इस्तेमाल किया जा रहा है, बेस्ट डायरेक्टर हैं, बेस्ट एक्टर्स हैं, वीएफएक्स का इस्तेमाल किया जा रहा है और स्टोरी लाइन जो लोगों को धीरे धीरे समझ में आ रही है टीजर के जरिए, तो लोगों में एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। छोटे छोटे ये जो टीजर्स आ रहे हैं ये ये बहुत ज़्यादा एक्साइटेड कर रहे हैं। अभी हाल ही में जब अश्वत्थामा का किरदार के किरदार से पर्दा उठाया गया, Amitabh bacchan का डी एजिंग वाला जो आपने वीडियो देखा, Amitabh bacchan यंग अंदाज में इसमें नजर आ रहे हैं। तो आप सोचिए कि टेक्नोलॉजी का कितना जबरदस्त इस्तेमाल इस फिल्म में किया जा रहा है।
Kalki 2898 AD 600 करोड़ के बजट में बनने वाली ये फिल्म सबसे महंगी फिल्म साबित हो रही है। Prabhas को भी एक हिट की बहुत ज्यादा जरूरत है। सालार, सालार के बाद अब सालार से पहले जिस तरह से रामायण आई, उनकी जो फिल्म रिलीज हुई थी जिसमें उन्होंने राम का किरदार निभाया था, उस फिल्म को लेकर कितनी आलोचना उनको सहनी पड़ी। सालार को भी ये नहीं कहा जा सकता कि बहुत ही सुपर डुपर हिट हो गई। तो कहीं ना कहीं Prabhas को भी जरूरत है एक ऐसी फिल्म की जो बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दे। अब फिल्म की रिलीज डेट आगे बढ़ाई गई है, क्योंकि हमने अक्सर देखा है इस तरह से कि फिल्म की रिलीज आगे बढ़ती जाती है। नाइन्थ मई से 27 जून हो गई है। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये डेट और ज्यादा आगे ना बढ़े। अगर आपको याद हो, मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। फिल्म मैदान अजय देवगन की कब से बन रही थी वो, जब कोविड आया उसके बाद वो बन रही थी, फिर वो कोविड की वजह से नहीं बन पाई, फिर बीच में कई रीजंस हुए, फिर जैसे तैसे पांच साल में रिलीज हुई और बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो गई। तो अब जैसे मेकर्स ने ठीक दो महीने पहले इस पोस्टर को रिलीज करके ऐलान कर दिया है कि फिल्म रिलीज हो रही है, तो उम्मीद है कि टाइम पर इस फिल्म को अब 27 जून को रिलीज कर दिया जाएगा। तो आप इस डेट को लॉक कर दीजिए, नोटबुक में नोट कर लीजिए, क्योंकि 27 जून को का इंतजार जिस तरीके से सभी फैंस को है, मुझे भी है। उम्मीद है जिस तरीके से सभी उम्मीद कर रहे हैं कि ये फिल्म अच्छी होगी, इसकी कहानी बेहतरीन होगी और वाकई कुछ अच्छा एंटरटेन करेगी ये आपको। अब ये तो इसके लिए तो आपको इंतजार करना पड़ेगा फिल्म की रिलीज वाले दिन का, तो इंतजार कीजिए 27 जून तक। मुझे दीजिए इजाजत, फिर से होगी आपसे मुलाकात। लेकिन आज जाने से पहले कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा कि जो रिलीज डेट आगे बढ़ाई है इसको लेकर आपका क्या कहना है और फिल्म को लेकर भी क्या कहना है, इसके किरदारों को लेकर भी। मुझे दीजिए इजाजत, फिर से हो रही है आपसे मुलाकात अगले वीडियो में। जाने से पहले मेरा चैनल लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर लें।